कॉंग्रस ने गुरुवार को उत्तर प्रदेश विधान सभाद चुनाओं के लिए 125 प्रत्याश्यों की सूची जारी की लेकिन इसमें लखनाओं की सरोजनी नगर विधान सभाद सीट चर्चा का विशय बनी हुई है दरसल इस सीट से कॉंग्रस के महिला शक्ती विधान घोशना पत्र पर महिलाओं की तस्वीर में जगह पाने वाली डॉक्टर प्रियंका मौरिया टिकेट की दावेदारी पेश कर रही थी लेकिन उनका टिकेट नहीं हुआ वे सिर्फ घोशना पत्र के पोस्टर पर ही रह इसके बाद उनका दर्द छलक गया उन्होंने ट्वीट कर पार्टी के पद धिकारियों पर गंभीर आरोप लगाए डॉक्टर प्रियंका मौरिया ने ट्वीट कर राष्ट्री महा सचिफ प्रियंका गांधी के एक सचिफ पर गंभीर आरोप लगाए उन्होंने ट्वीट म और भी संसनी खेज आरोप लगाते हुए कहा कि ये पार्टी महिला विरोधी है यहाँ सारे टिकेट प्री प्लैंड है सिर्थ दिखावे के लिए स्क्रीनिंग की जा रही है हमसे कहा गया कि टिकेट चाहिए तो मैरथन के लिए लड़किया लाइए मैरथन में लड़कियों के होती रहेगी बता दें कि डॉक्टर प्रियंका मौरिया के ट्वीट के बाद पार्टी में खलबली मच गई है एक टीवी चानल को दिये गए इंटेव्यू के मुताब एक डॉक्टर प्रियंका मौरिया नस्ताफ किया कि सरोजनी नगर सीट पर आप्जर्वर्स की जो रिप पास इसके सबूत है